हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ बहुत ही useful tips शेयर करने जा रही हूँ। तो सभी टिप्स एक बार ज़रूर देखें और वीडियो को एंड तक भी ज़रूर देखें बिना स्किप किए। कोई भी टिप्स आपके लिए यूज़फुल हो सकती है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिएगा इस वीडियो शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप है इस तरह किल को लेकर। जब भी हम इस तरह से किल को लगाते हैं, इस तरह हाथ से पकड़कर तो थोड़ी हमारे हाथ पर लगने का डर रहता है या फिर लग जाती है। तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही आसान टिप बताने वाली हूँ। तो आप क्या करें, इस तरह से क्लोज पिन ले लें और कील को इस तरह से क्लोज पिन में इस तरह से लगा दें। इससे क्या होगा, हथौड़ी हमारे हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगेगी। आप इस तरह से पकड़कर आसानी से कील को कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो कैसी लगी टिप? आई होप ये टिप पसंद आई होगी। तो मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरह कोलगेट को लेकर। जब भी हमारी इस तरह से काफ़ी सारी कोलगेट ख़त्म हो जाती है तो थोड़ी सी बीच में रह जाती है तो हम इसे ऐसे वेस्ट समझकर फेंक देते हैं। तो इसके लिए आप क्या करें, इस तरह कोलगेट को ऊपर की तरफ मोड़ लें। उसके बाद आप इस तरह क्लोज पिन को लगा दें। इससे क्या होगा, जो भी इसमें कोलगेट होगी वो ऊपर की तरफ आ जाएगी और आसानी से निकल भी जाएगी। तो इसे बिल्कुल भी आप ना फेंकें। तो इस तरह आप इस टिप को यूज़ कर सकते हैं। तो मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरह क्लोज पिन को ही लेकर। क्लोज पिन हमारे लिए काफ़ी यूज़फुल है। आप क्या करें, दो क्लोज पिन ले लें। आपकी किसी भी फ़ोटो फ्रेम का स्टैंड ना हो या स्टैंड टूट गया हो तो आप इसको इसमें यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से दो क्लोज पिन लगाकर आप इसका स्टैंड आसानी से बना सकते हैं। इस तरह से हमारा आसानी से स्टैंड बन जाएगा। तो कैसी लगी ये टिप? आई होप ये टिप पसंद आई होगी। तो मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरह प्रेस की वायर को लेकर। हम प्रेस की वायर को इसी तरह से इकट्ठा कर कर रख देते हैं, जिससे कि प्रेस की वायर हमारी ख़राब हो जाती है। तो आप क्या करें, इस तरह से प्रेस की वायर को इकट्ठा करें। उसके बाद आप इस तरह से क्लोज पिन ले लें। तो इसके ऊपर इस तरह से क्लोज पिन लगाकर आप इस तरह से वायर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। इससे हमारी प्रेस की वायर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हर वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस, चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरह मोबाइल चार्ज को लगाने को लेकर। जब भी हम इस तरह स्विच बोर्ड पर फ़ोन चार्ज लगाते हैं, उसके पास इस तरह से स्लैब वगैरह नहीं होती है इस तरह स्विच बोर्ड के पास, तो हम इस तरह से फ़ोन को चार्जर के ऊपर रखते हैं। इससे क्या होता है कि फ़ोन हमारा गिरने का डर रहता है। तो आप क्या करें, जो भी आपके पास इस तरह से एक्स्ट्रा मास्क पड़ा हो तो आप उसको ले लें। इस तरह से चार्जर की वायर में इस तरह से मास्क को डालकर इस तरह से चार्ज के ऊपर इस तरह से आप इसको टांग सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। इस तरह से आप दोनों तरफ से इस तरह से वायर के बीच में डाल दें। तो आप इस तरह से फ़ोन चार्ज लगाकर इसके बीच में रख दें। इससे क्या होगा, हमारा फ़ोन नीचे भी नहीं गिरेगा और आसानी से चार्ज भी होता रहेगा। इस तरह आप कहीं पर भी फ़ोन चार्ज लगा सकते हैं। तो कैसी लगी टिप? आई होप ये टिप पसंद आई होगी। तो इस टिप के लिए एक लाइक ज़रूर करें। तो चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ।
मेरी नेक्स्ट टिप है, इस तरह बेल्ट को लेकर हम इस तरह बेल्ट को इकट्ठा कर कर रख देते हैं तो ये बिखर जाती है। तो हम इसे आसानी से ऑर्गेनाइज कर कर कैसे रख सकते हैं, आपको इस तरह से बेल्ट के बीच में, इसके बीच में इस तरह से आपको डाल देना है। तो आप इसको आसानी से राउंड राउंड करते जाइए और हमारी बेल्ट बिल्कुल एक जैसी इकट्ठी हो जाएगी, इस तरह से एक जगह में इकट्ठी हो जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज हो जाएगी, तो बिल्कुल इधर उधर बिल्कुल भी नहीं फैलेगी। तो इस तरह से हमारी बेल्ट देखिए कितनी अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज हो चुकी है। तो ये आपको, आप इसको कहीं पर भी इस तरह से पकड़कर हैंग भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं बिखरेगी। तो कैसी लगी टिप? आई होप ये टिप आपको पसंद आई हो, तो एक कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। आपको इन सभी में से कौन सी टिप ज़्यादा पसंद आई हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो बाय बाय गाइज, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।